एक नाम है आपका बाबा किस मकान में रहते हैं आप मोदि के उपका मकान है और अब ही क्या है देखिए एक दो दो कमरे और आगे इसके बरामरा जो कि बंद है और आप देखिए उपर पका लेंटर का च्छथ है और नीचे यवी फर्स कराए हुआ है इस बस्ती में आप किस प्रदान मंतरी को बोलते हैं कुनीन बन बाएं तो आशीरवाद देंगे दिया है अच्छा किया है अच्छा किया है आशीरवाद देंगे आप कर देंगे देंगे दिन इस मोदी किया है कि है इस वह टादिया है और आशीर आशीर है सबका सा सबका सब्सक्राइब कर रहे हैं कि यह सब्सक्राइब कर कर दो कर रहे हैं अब देखे इस बस्ती की हकिकत देखिए इसमें जो समदाय के और जो आधिवासी समदाय के जो लोग रहते हैं इस तरह के मकान पहले रहते थे इधर का मकान दिख जाएगा लेकिंगे आप प्रधान मंत्री आवास योजना मिला है वह आप देखें आपको सच्छा ही दिखा रहा हूं आप देखिए कि इसमें देखिए सामने यह सफीर निसा पहले किस मकान यह बाला यह उपर देखिए खपरेल का यह मकान था और भी यह खड़ा हुआ है जो कि जरजर हालत में है इसकी दीवारे कंक्री कच्छा मकान है और आप देखिए एक मद बाहर आप आजाईए आप यह मकान देखिए इस कच्छे मकान को मुझे लग रहा है इसकी जो चोड़ाई है शायद ही साथ भाई साथ के आसपास होगा आठ भाई आठ शायद होगा नहीं और उपर देखी जर जर हालत में है और इसमें कितने लोग रहते थे पहले वह एक बार बातशीत करने का प्रयास करते हैं तो पहले किती समस्या रहती थी अच्छा लगा अच्छा लगा यह काम कर रही है सरकार आपके लिए सेस्थ बाध देंगे क्स तरह की समस्या इसमें रहती थी आपने कभी एसी कोई घटना हुई कि जब आपको कच्चे मकान के विसे तकलीफ ज्यादा हुई बस वही और साथ मिन पक्के मकान में यह नोग करेंगे दिखाऊंगा इधार हो जो हमने देख़ा पहले जो भी तष्वीर हम दिखा रहे थे आपको एक वर आप इधर आजएए मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पर सरकारी आवास, यहां के हर गली में, जिस भी गली में एंट्री कर देंगे, इधर आपको खप्रेल के मकान दिख जाएंगे, लेकिन जो बदलती हुई तस्वीर है, यह आपको इहां पर देखिए, प्रधान मंत्री आवास योजरा के तहते में यह मकान आपको दिख जाएगा सामने एक मकान दिख जाएगा, और एक दूसरा यह रहा, यह भी जड़ी कॉल करके हैं, यह भी कॉल समधाय से हैं, जो इनका सरकारी आवास बना हुआ है, मैं आपको इधर गली में लेकर करके चलूँगा, आप ज़र आईए, जो लोग यह कहते हैं, कि जाती समधाय दिख क आपके या भेदभाव किया जा रहा है, जो भी योजना को अलाव देने के लिए, लावारतियों तक नहीं पहुच रहा है, वो आज हम अखीकत दिखाने के लिए आपको दिखा रहे हैं, यह सहरी, मुख्यमंत्री आवास मिशन सहरी के तहत में यह मकान मिला हुआ हुआ है, जी कोई है कि इधर, जी कहां है, देखे, कोई नहीं है, इधर आई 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 आप, क्या नाम है आपका, लक्ष मिरावात, घर वाले कहां गए सब, इसके मम्मी मेरे घर टे पास है, तो यह पहले कच्छे मकान में रहती थे आप, नहीं पता, यह चोटे बच् लेकिन यह मुख्यमंत्री शहरी विकास योजना के तहत में बनाये हुआ है, पीशे भी आपको मिल जाएगा, क्या नाम है आपका, बाबा, किस मकान में रहते हैं आप, मुधि के, कहां है, मुधि माना नहीं सिवरा सिंग के, हां कहां सिवरा सिंग वाला, आप क्या खर बता हैं, हां, पहले किस मकान में रहते हैं, पहले क्सम क्च्छा हैं, पहले कच्छा से, कितनी परईशानी रहती ही है, आपको, अब इन लड़ा क्या था भाय और लड़ा के खुवा, भया назад है, मुधि कुट, कम था हम तो अभी, इससा लग. हां तो अभी, अभी औ लोग रहते थे आप उपर देखिए अभी तीजलिया बाहर के सिर्टक का लगा हुआ है उपर से इस पर साइद खप्रेल या फिर कुछ लकडी का पड़ा हुआ है और ये कच्चा मकान है और शायद मुझे लग रहा है पांच वाई साथ के आसपास का ये कमरा है कच्चा और बाहर बकरी बदी हुई है इधर भी आप देखिए चोटा सा ये कमरा है और ये भी लगवग साथ आतवाई आठ के आसपास होगा और इसमें यानिकी इन दोनों में कच्ची दीवारों के और कच्ची छत ये जो खप्रेल की और इसकी जो चत है लकड़ी की इसमें आध लोग रहते ते यह जो आवास योजना मिलने के बाद में आज ये लोग पक्के मकान रहा रह रहे हैं पक्के मकान के आपको थोड़ सो तस्वीर दिखा देता हूँ मैं अंदर से किस तरह के हाल में है देखिए यह पक्का मकान है और अभी क्या है देखिए एक दो दो कमरे और आगे इसके बरामड़ा जो की बंद है और आप देखिए उपर पक्का लेंटर का छट है और नीचे आपको लिये चलते हैं इस बस्ती में हम जाती सो थां किए चलता हम और आगे आपको कानेके लिए लिए करकि है गरीव की कच्ची मोटी दीवार आपको दिखतो रही होंगी जो आज तक इसमें दसकों इसमें गुजारे गए गरीवी इससे दर्शाती तो है दिखती है सबीकों दिखती है लेकि इसके अंदर एक असली सच्चाई है जो कि इस गरीव खाने के अंदर जो पक्का मकान बना है आप यह सब्सक्राइब आवास योज्मा के तहितु मिना है जो इसके पहले कभी खाबर्य का हुआ करता था आपको क्या नाम है संगी त teensने पहले पकाहां रहते ते इस खाबरे में घर बना था कितने लोग अच्छा में अ हमारे बiteit लोग चाइल लोग घर में कितने लोग हैं लोग 24 लोग जान में श्माशे रहती थी और बहुत वत समustय रहती थे पानी बस अधें अधें करव होती कभी सोचा था पका में बना पांगा अपना काहस बना पाती तक हमारे पास पैसा भी नहीं था कमाई नहीं थी तुका इसे बनता तो आज तो पक्का मकान बनके उपर लेंटर दिख रहा है तो आज तो बन गया है किस ने बरवा दिया परदान मंतरी को बोलते हैं कुनी ने बन बाए है तो अच्छा काम किया उन्ह लेंटर का मकान है ये से पहले कच्छी दीवारे अभी वह आपको दिख और यहोंगी यह लोग रहते थे आपको आज और लिये चलता हूं और मकान दिखाँगा आपको इसलिए हमने दिखाए बाहर कच्छी दीवारे और विकास है वह किस तरह का है यहां पर आब अगली दीबाद देख लिजे या अवास योजना के तहतु गοण व्य उजणा के तहट है क्योंकि हुआ है क्योंकि इस पूरी बस्ती में या तो खप्रेल मिलेगा खप्रेल के लावा कर कोई पक्का मकाने समझ लीजिए आवास योजना के तहत ही मकान मिला हुआ है आपको आगर सामने की गली में आपको दिखाता हूँ कैमरे से तस्वीरे दिखाएं कि सामने देखिए क्या लिखा यहां पर कोई है नहीं ताला बंद पड़ा हुआ है अगर हम अंधाजर लगाने की कोशिस करें तो अशायद पहले यह लोग इस वक्रिखास कच्च चाहिस में किस तरह का हाल है उपर से पॉलिथी लगी हुई है नीचे लकड़ी है उसके उपर एक जो एक कच्चा होता है ना रूप ये फूश टाइप का लगाया गया है और उसमें लोग गुजारा करते थे लेकिन अब शायद ये पक्का मकान आपको दिख रहा होगा मैं आपको आगे लिए चलता है किस हाल रहते थे नारे बहुत खीचड़ी रहते थे और बता आपके साथ क्या है कि यह वे हम भी बर साथ में तरी दिक्कत होती है पानी बरसने लगता है तो घर अटा है आधने वी इस वस्कार करीब एस यह सव एक सब बस्दूश करीब इस लोग और लोग है कि दिए कर और लोग रहे गए हैं तो आप मुस्लिम को इंद नहीं कुछ नहीं आपको नहीं बिला इस बस्ती में ज्यादा तर मकान हमें दिखाई दे रहे हैं हाँ तो लोग तो आरोप लगा रहे कि भाष्ट्पा सरकार मुसलिम रोदी है भेद्वाव कर रहे हैं हम लोग नहीं जान रहे हैं है कि अभी तो लग रहा है कि हम लोग ठीक है हो कुछ कुछ गड़वड़ी करता है कुछ आव काम में ठीक रहता है ठीक रहता है तो गरीवी दूर कर रहे हैं हाँ गरीवी दूर करिये रहा है कर रहा है आपके हित्म काम कर रहे हैं आपके लिए का कर रहे हैं तो क्या बेदवाब किया जा रहा है आप आगे आ जाई है जी इनका मकान कहा है यह बगल में अरे यह दिखाई ज़रा देखे कच्छी दिवारे बगल में हैं जिससे की याद बनी रहे कि गरीबी कैसी थी ताकि कोई भूलना पाए कि इस बस्ती में किस तरह से आपको इस में बहुत समस्य रहे हैं किस तरह की समस्य रहती थी थी अब है यह कुछ ठीक है इस ने दे दिया अच्छा किया है अच्छा किया है आशीरवाद देंगे आप आया सिवाद क्या कहना चाहेंगे मोदी जी से अच्छा बढ़ी दीन पक्का दिख रहा है कच्छा भी दिख रहा है यह गरीबी का अंतर दूर करने का काम आप पिछे भी हमने मकान आपको दिखाया था आप आगे भी आ जाईए मैं आपको पीछे एक दो मकान और इधर में जो कहाली में मुझे लग रहा शायद नए बने है जो कि आबास योजरा के तहत में मकान बने हूँ शायद मज़दूर करने वाले यह मजदूरी करने वाले लोग है जो कि ताला बंद करके अपने काम पर गए हुए है लेकि सच्चा ही हम आपको दिखा रहे है यहां इस बस मेरा लाओव इस बसे कर रहा है आपके लिए क्या इंगे हम कर रहे हैं भीजास दूआ देंगे आप खुब नहीं हा थको हैं मिल रहा है हम कर को मिला है पहले आप कैसे कच्छे में रहते हैं किस तरह किती अधे शमाश्या रहती ज़य क्टीर तो मकान मिला है अच्छा हुआ है यह नहीं समस्या है सामने आप देखिए यह आवास योजना आप इधर आजए यह दो आए क्या इस बस्ती में कि इस जाती के लोग रहते हैं सब को मकान मिले हैं तो कोई भाव हो रहा है विकास हो रहा है मोधी सरकार के रही हम गरीवी दूर कर रहे हैं हाँ तो हो रही है राशन मिल रहा है विजली मिल रही है पानी मिल रहा है मकान मिल रहा है उसी बस्ती के इसका एक वर हम घूम करके उसी बस्ती के कौने पर आ गये हैं आप देखिए य इस घर में कौन कौन लोग रहते हैं तो इस तो इस पहले आप कहां किस मकान में रहते हैं रहा है पहले पर पैसे पानी भार रहती है पहले हैं अब अपना सपना पूरा हो गया पूरा कर दिया किसे ने कर दिया मौदी ने थन्रवाद देगे उसे हैं क्या आसीरा देगे हैं अब आसीर बात आप यहां कि हमारे पर जिए का रहा है कशे मकान में आपना जीवन जिया हो और इसने कभी सोचा ना हो क्योंकि जिसकी आमंदरी नहीं तो उसने सोचा कभी कि अपना खुद से पक्का मकान बना पाएंगे लेकिन सरकार ने इन लोगों के सपनों को साकार किया है किस तरह के लोग पहले कच्छे में रहते थे और आज किस तरह से वह उनका साकार मोधी सिरकार का सिवरा सिरकार ने किया है और आज वो पक्के मकान में सुकून का जीवन जी रहे हैं छत पर पंखा लगा करके सुरह हैं जो कभी कच्छे मकान में उपर टपकते पानी के बीच रातें गुजारते थे धन्यवाद